हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ मसाले वाले बैगन। तो मैंने ये छोटे छोटे बैगन ले लिए, आठ दस, एक ले लिया प्याज और ये लहसुन ले लिया। अगर आप चाहो तो बैगन को बड़ा भी ले सकते हैं, लेकिन मेरे पास छोटे रखे थे तो मैं इनको ही आज नए तरीके से बैगन मसाले वाले बताऊँगी। तो ये देख लीजिए, मैंने लहसुन को अच्छे से छील लूँगी और प्याज को भी अच्छे से काट के रख लूँगी। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और ये देखिए, मैंने अब प्याज को भी अच्छे से काट लूँगी। और ये मसाले वाले बैगन बहुत अच्छे बनते हैं, टेस्टी बनते हैं, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। अब सर्दियों का सीज़न चल रहा है तो बैगन का सीज़न नहीं है तो ऐसे छोटे ही आ रहे हैं। जब बैगन का सीज़न आता है तो बड़े बड़े बैगन आते हैं तो उनसे हम बहुत अच्छे वो भी बनते हैं। ये देखिए, मैंने ले लिया है प्याज और लहसुन को अच्छे से काट लिया और ये मिक्सी में डाल दिया है मैंने थोड़ा सा पानी, ज़्यादा नहीं डालूँगी क्योंकि ज़्यादा पानी डालने से हमारा मसाले में पानी पानी सा हो जाता है। तो मैं सोच रही हूँ थोड़ा सा ही डाल के इसमें, और अभी मैंने सूखे मसाले ऐड नहीं किए, बस प्याज और लहसुन को ही मैं अच्छे से मिक्सी में पीस लूँगी। और ये देखिए, मैंने मिक्सी में अच्छे से पीस लिया है एक दो बार चला के। और आप चाहो तो इसको प्याज को कद्दूकस करके भी डाल सकते हो, उससे भी बढ़िया टेस्ट आता है। ये देखिए, मैंने ले ली सूखे मसाले, ये है लाल मिर्ची पाउडर, ये है हल्दी पाउडर और ये है धनिया पाउडर। और ये मैंने इसी में डाल दी क्योंकि, और ये है थोड़ा सा गरम मसाला इसी में डाल दूँगी साथ में मैं, इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि मसाला जितना भी हमारा पानी वाला होगा वो गीला नहीं रहेगा इस मसाले से। और ये देखिए, मैंने बैगन को अच्छे से चार टुकड़ों में कर रही हूँ क्योंकि मैं खड़े नहीं बनाती बैगन, क्योंकि बैगन कभी-कभी अच्छे नहीं बनते, तो मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ। इनको अच्छे से चार टुकड़े में कर दूँगी, इससे क्या है हमारे बैगन अच्छे सॉफ्ट भी बन जाते हैं और टाइम भी नहीं लगता। और अभी ये छोटे हैं तो इनमें ज़्यादा टाइम लगता है मसाला भरने में, और, और बड़े हों तो उनमें भी अच्छा सा भर जाता है। ये देखिए, मैंने डाल दिया है तेल और <coughs> कढ़ाई को मैंने रख दिया है गरम करने के लिए। और तेल भी मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करूँगी वरना ज़्यादा तेल ही तेल लगता है। तो ये देखिए, मैंने थोड़ा सा ही तेल लिया है और आप कितना खाते हो आप उस हिसाब से डालिए। अब मैं ज़्यादा नहीं खाती तो भी मेरा तेल बिल्कुल सही है। और ज़्यादा तेल डालने से ये बैंगन में ज़्यादा तेल ही तेल सा लगता है तो वो अच्छा नहीं लगता। और ये देखिए, साथ में डाल दूँगी मैं जीरा। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसी स्टेज पर डाल दिया है मैंने जीरा। और ये देखिए, जीरा डालने के बाद जो जीरा को अच्छे से <coughs> चटकने देते, फिर उसके बाद ये डाल देंगे सूखे मसाले।
और ये देखिए साथ में डाल दिया है मसाले। और ये देखिए पूरी किचन में धुआँ धुआँ सा हो रहा है, क्योंकि सर्दियों का टाइम है तो ऐसा ही होता है। ये देखिए मसाले में मैंने थोड़ा सा उसमें मिक्सर के जाल में डाल दिया पानी, जिससे हमारा जितना भी मसाला होगा वो सारा पूरा आ जाएगा। और ये देखिए एकदम साफ़ हो चुका है। और अब मैं इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करूँगी, क्योंकि ये मैं बिना पानी के और ये देखिए मैं डाल दूँगी इनमें चार पाँच मसाले में मिर्ची, क्योंकि मिर्ची डालने से भी बैगन बहुत टेस्टी बनते हैं। ये देखिए मसाले के साथ डाल दी मैंने मिर्ची और अब डाल दूँगी मैं बैगन। और मैं मसाले को अच्छे से नहीं भूनूँगी, मैं इसी में डाल दूँगी क्योंकि वो अपने आप ही भुन जाएगा और बैगन भी साथ में हो जाएँगे। अगर आप मसाले को पहले भून लेंगे फिर बाद में बैगन बनाएँगे तो वो टाइम भी लगता है और वो अच्छा भी सॉफ्ट भी नहीं हो पाते क्योंकि मसाला हमारा जलता है और बैगन हमारे सॉफ्ट नहीं हो पाते। तो मैंने देखिए मसाले डाल दिए, साथ में नमक डाल दूँगी। मैं इसको अच्छे से ढक के रख दूँगी दो चार मिनट के लिए ढक ढक के और बीच में चलाती रहूँगी। इससे क्या है, हमारा अच्छे से बन के रेडी। ये देखिए अब मेरे इंडक्शन पर थोड़ा ज़्यादा हो रहा है तो ये इसमें क्या है, अब ये सब्ज़ी नीचे नीचे से जलेगी तो मैंने रख दी है गैस पर बिल्कुल स्लो करके। साथ में डाल दूँगी मैं एक नींबू, क्योंकि अगर आपके पास अमचूर हो तो वो भी डाल सकते हो या खट्टे मेरे पास नहीं था तो मैंने डाल दिया है नींबू। और ये देखिए कितने अच्छे से रेडी हो गए, इनका कलर देखिए। और हाँ, आपको एक और बात बता दूँ, आप हमेशा मसाले वाले बैगन हो या भिंडी हो, आप लोहे की कड़ा कढ़ाई में ही बनाना और उसका टेस्ट अलग ही रहता है। एक बार आप देखना लोहे की कढ़ाई में बनाने से कितनी अच्छी तरह। और ये देखिए मेरे मसाले और बैगन कितने अच्छे से मिल चुके हैं, लग रहा है ना एकदम टेस्टी। Okay bye.